इसलिए अब हमने कल क्या देखे थे नेवल एक्सराइज देखी थी इसे कि आपको पता आज अपकायट का एज़ाम था तो जैसे कल हमने एक्सराइज की थी एक कोशन वहां से आया हुए और जो हमने अपनी क्रेंट फेस की क्लासिस स्टार्ट की थी जो हमें बंग करनी जो हमेरा थोड़ा उन्सटा और हम्तें लगता है कि जो हना एक्सपीरियंस है जो हम्रेOFF एक्सपीरेंस हमे लगता है कि जो इंपोर्टयंट तो बो हो टॉपिक चला रहे हैं आब एक्नैशनल और इजेशन पर कोशन आ सकते हैं तो आज innerhalb इंटनानल और और ने गिजेशन से सबसे पहलें इंटरणेशनाल को सिय है सार कंट्री जिसके फुल फॉर्म कहा है साउथ-हेशन आस्टेशेशन आफ रीजिन कोपरेशन्ट कि फॉल फॉर्म है काट वांडु काम पर नेपाल में यह कोशन आपके पिहले साल एकस्टेश में भी पूछागी जिसित पहुछा हैं सारी कंट्रीज के तो यहां रखना है काट मांडू नेपाल में इसकी स्टैब्लिश्मेंट कभी थी 8 दिसंबर 1985 में कंट्रीज कोंगों सी हैं अफगानिस्तान पाकिस्तान इंडिया नेपाल बुटान माल दिवस सिंगापूर और बर्मा वह इसी को आप याद रख सकते हो एक ट्रिक से अपनी MBBS से याद रख सकते हो अफगानिस्तान पाकिस्तान नेपाल इंडिया माल दिवस बर्मा बुटान और सिंगापूर यह होगी क्या आपकी सारी कंट्रीज वैसी लेक्स ऑर्गनाइजिशन देखो हमें वही और्गनाइजिशन लिए हैं यह हमें लगता की फुलफर्म के बेव बंगाल इनिशेटिफ और मल्ती सेक्टरल टेक्निकल एंड इकोनोमिक कॉपरिश्ट हैंड पर हैं इसके डाका कहां पर आप बंगलादेश में इस्टाविश्मेंट कभी थी छे जून नाइटी नाइटी सावन में में मेंबर्स कोन कोन हैं कि अब याद रख सकते हो और नीटिकों वले जो स्टुडेंट्स होते हैं उसके नीच से याद रख सकते होगी कि अभी मिस्टेक कंट्री कौन सी आगी मियानमार, बंगलादेश, बुटान, शिरिलंका, नेपाल, इंडिया और थाइलैंड मियानमार ने कब जोइन किया था Association of South Eastern Asian Nations, इसके Headquarters Campaign Jakarta, इंडोनेशिया में, Establishment कब हुई थी इसकी, 8 अगस्ट 1967 में, इसकी कंट्री कौन गों सी है, बुरनेई, कमबोडिया, इंडोनेशिया, लायोस, मलेशिया, मियानमार, फिलिपियन, सिंगापूर, थाइलैंड और वेतनाम, इसको आप एक ट्रिक इसक MBBS, वाच, फिलिप्स टीवी, और बाय अलाइसी, ठीक है, MBBS से क्या हो जाएगा, मलेशिया, बुरनेई, फिलिपियन, सिंगापूर, मियानमार, मलेशिया, ठीक है, इसको आप एक ट्रिक इसको आप एक ट्रिक इसको आप पूसता है कि इंडोनेशिया ने कब एसियान कंट्रिस को जॉइन किया था, तो याद रखना, इंडोनेशिया ने जॉइन किया था, 1997 में, क्या क्या हूं है, इसको आप किया था, इसको आप किया था, 1997 में, यह पॉइंट याद रखना है, बहुत बार, मैंने बहुत बार, एक्जाम में रखें एक कॉश्चन पूसके हैं ठीक है वैसी एक नेक्स्ट और मेंजिशन एक्षन गाई कॉपरेशन और मेंजिशन जिसको आपके तो एससी ओ इसके हैट्पॉर्टर्टर्टर्स काम पे बीजिंग चाइना में कभूल थी कातु इंडिया चाइना और पाकिस्तान को इंडिया चाइना पाकिस्तान ये चार आगे रशिया उजबेकिस्तथान किर्गेसान कजाकिस्तान उजबेकिस्तान और तजाकिस्तान हो गए सारे मेंबर्स रशिया उजबेकिस्तान कजाकिस्तान किर्गिस्तान तजाकिस्तान इंडिया चाइना और पाकिस्तान ये सारे इसके आगे मेंबर्स और इसके four observer जो सिर्फ members नहीं है जो सिर्फ observe करते हैं इसके काम को कौन को नहीं हो अफगानिस्तान, बेलारोस, इरान और मंगोलिया, इंडिया और चाहिए पाकिस्तान ने इसको कब जॉइन किया है 2017 में और एक question दिसेंट, Legion News में एकरेंट में है कि SOT मीटिंग 2021 में कहां पर हुए, तो दुशामबे में हुए कहां पर है, दुशामबे तो जाकिस्तान में वैसे Brics Nation, Brics Nation कब establish हुआ था 2009 में जैसे की नाम से ही पता लग रहा हमें B से Brazil, R से Russia, I से India, C से China, S से South Africa, South Africa ने इसको कब जॉइन किया था, 2010 में और 2021 की summit कहां पर हुए, इसकी इंडिया में, यह इसलिए इंपोर्टेंट हो जाता है, ठीक है, पूछ सकता आपको और देखो एक कोश्चन तो पक्कान है इस पे, और्गनाइजेशन पे G7 Countries, यह कभी स्टैबलीश हुई है उननी सो पचसपतर में इसकी के हैं Countries का नाम, जापान, USA, इटली, कैनेडा, यूरोपीन यूनियन, जर्मनी और प्रांस इसकी ट्रिक के हैं Drink Juice And Have GF जैसे कि GF से क्या हो गया जापान, खुश मत हो, यहां पर ध्यान दो, देखो इससी ट्रिक से आप याद रहे गए Drink Juice and Have GF से GF से क्या हो जापान, U से क्या, USA, I से इटली, C से कैनेडा, E से यूरोपीन यूनियन, G से जर्मनी, और F से फ्रांस हो गया याद G7 countries, next की तरह move करते हैं, देखते हैं, next किस के बारे में दिया हुआ है, next हमें दिया हुआ है G8 countries के बारे में, वही G7 countries plus Russia, किसके नंबर हो जेंगे G8 के, अब G7 क्यों रहा गया कि, देखो क्या था कि रूपीन कुल देखेहर के था, यूपरे इसीन क्यों पर के कि कि, यूपरे में देखी हो जए और हम जाप्दीड केरल है सब्सक्राइब निकाल दिया और अब क्या है उसके कॉंसे को मिले कि अब फिट से जी सामन बन गया कब से तो से से कॉशन प्रिक्षा जैन इसका भूए थे इंड़ इंडिया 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 विडिया साओध आफ्रीका साओध को रिया चैना इतली उनियन और मैक्सिको नहीं याद हुआ मेरे को प्रिक्से बताओ देखो ट्रिक्स से कासी या दखना है गुरु जी सीता अब FCI ने FCI ने गुरु जी सीता अब SSC FCI में काम करती है जी से क्या होगे जर्मनी यू से यू एस से आर से रशिया यू से यू के जैसे जपान आई से इतली से सौधी अरब आई से इंडोनेशिया टी से हाई लैंड टी से क्या रहेगा आपका सब्सक्राइब ये इसे एक से कंट्री ये टीन सारी कंट्री से धजीना central शेयएl अंड दोटीन शान चाहर पानशेय ऐसे नाँ कर दा अई शोन कर दीन हैंड इस इसकी बिस कंट्री चलिए गुंद डिकले का गुन आपकाhang हा है जीनी 100 कंट्री में कौन कौन सी कंट्री जाती है जे 20 कंट्रीज में जर्मनी जर्मनी इंडिया इंडिया भी नी लिखा हुए जर्मनी इंडिया मैक्सिको एक सब्सक्राइब आप एक अलक्स्टा स्लाइड आइड करके में दिख लो इंडिया मैक्सिको चाइना जर्मनी इसली ब्राजिल इंडोनेशिया प्रांस साथ अरभिया जापान अर्जंतेनिया ड्यश्या तर्की कारणियां ड्याड आफ्रिका युस investir लुइर झाल उप्रणिया उट्राइड। गुरु जी सीता अब स्सक्राइब काम करती है जी से जर्मनी, यू से यू से यू से यू के, आज से रशिया, जी से जापान, आज से इतली, आज से साओधी अरभ, दूसरे आज से इंडोनेशिया, टी से टर्की, आज से अर्जेंटीना, दूसरे आज से इससे कुछ नहीं है, फिर आज से साओध कोरिया, साओध अफरीका सी से कैनेडा एफ से फ्रांस फिर सी से चाइना और आई से इंडिया होगी केंट्री चार दो छे चार दर्स तीन इसको गूल दर सो छोटा लिख लो अब इसे कुछ नहीं है गुरु जी छे चार दर्स तीन तेरा सोना एम से मेक्सिको एसे अस्ट्रेलिया बी से ब्राजिल होगी एसे अस्ट्रेलिया बी से ब्राजिल और दूसरे एसे अर्गेंटिना देखो एक फिट्री प्रिक देख लोग गुरु जी सीता अब एसे अस्ट्रेलिया बीसे काम करते हैं जी से क्या आगाट जर्मनी तो कितने कंट्रीज हैं इन दो तीन चार पांच छे साथा नों दस ग्यारा बारा ते ना चोलां पर्ना सोलां स्तारा ठारा उन्नीस एक कंट्रीय और मीशिंग है इंडिया मैक्सिको जर्मनी रशिया जापान अर्जिंटीना रशिया टर्की कैनेडा सौथ अफ्रीका सौथ अफ्रीका यूके यूएस अस्ट्रेलिया और यूरोपिन यूणियन ठीक है यह सारी क्या आगी आपकी इस कंट्रीज आगी जी से जर्मनी यू से क्या है У которых की इसकर याद रखने है बुरू जीन पॉर्टेंट्स क्यों हो जाती है क्यों कि इस बाद जीट्वनessä तरीन इस लिए इंडिया से ज़ जर्मनी यू से यू से यू से यू के जपान आईसे इतली जृसे से अब यह आप इसे एक से इतली होगा दूसरे से कहां इंडोनेशिया फिटी से टर्की एसे अर्जेंटीन दूसरे एसे अस्ट्रेलिया ब्राजिल एसे साउथ कोरिया साउथ अफ्रीका चाइना फ्रांस प्रांस के साथ कैनेडा के बाद इंडिया मैक्सिको और यूरोपीन यूनियों ठीक है आगे क्या 20 कंट्री अब इसके वहले में पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुई यह यह यादनी रखना जो तो मैंने आगे स्लाइड में लिखी है 20 कंट्री बहुं है इसमें कम है फोड़ी बहुत पंग रही है ठीक है 2021 की जो समिट हुई है G20 की वह कंपर हुए रोम इटली में 2022 की काम पर है इंडोनेशिया में बाली में और 2023 की काम पर है इंडिया में तो यहाद रखना G20 कंट्री सारी कें G20 कंट्रीज हो रहे ट्रिक बता दी मैंने किस परन से याद रखनी आप हो G20 कंट्रीज ठीक है वैसे वर्ड एकनोमिक्स परम की बाप करते हैं W.E.F. इसके हैड़कॉर्टर्स कामपेंज जीनेवा काम पर है स्विजर लैंड में कभी स्टाबिश हुआ था 24th जैन पर है फ्रांस में इस्टाबिश्मेंट कब हुए थी 1913 में कितने मेंबर कंट्रीज है 190 फोर मेंबर कंट्रीज है वैसे आई-ई-उ-CN देखो यह कॉस्चिन आपको रिसेंटली जूनियर सिस्टेंट में पूछा था कि आई-ई-उ-सी-एन की फुल-फॉर्म क्या है इंट है थी 20 फॉर्म करते हैं देखें नेक्स स्लाइड में क्या दिया हुए आपका एशन डवलमेंट बैंक जिसको आप एड़ीज के नाम तो जानते हैं इसके हैट कॉर्टर काम पर हैं फिलिपियंस में इसके हैट क्वार्टर्स ठीक है वैसे नेक्स की तरह मूब करते हैं जिस एशियन इंफ्रस्ट्रक्टर एंड इंवेस्टमेंट बैंक इसके हैट कॉर्टर काम परेंट बीजीं चाइना में कभी स्टाइबिश हुआ था नए 2016 में कितनी मेंबर कंट्रीज हैं 103 तो आज के यह हैं क्या हमारी इंपोर्टेंट इंटरनेशनल औरिजनेशन बाकी आप इसलिए जो थोड़ा बहुत हमारा experience कहता है तो आप हमें follow कर सकते हैं हमें जो topics important लगते हैं हम उसी पर वीडियो बना रहे हैं Maths के भी question आए हैं जो आप पर जो कोचिंग भी ले रहे हैं offline उनको भी पूछ सकते हैं जो topics हमने class में किये हैं history वहां से question आये हुए है स्क्रेंट के questions भी आये हुए हैं जो हमने पढ़े थे ठीक है एक question हमने recently पढ़ा क्या था कि जैसे चाइना इंडिया के आगे पिछे क्या बना रहा तो उसी को counter करने के लिए इंडिया उसके लिए सामने क्या बना रहा diamond of necklace यह हमने discuss किया था कब जब हमने देखा था ओमान का issue मैंने का था ओमान से इंडिया का diamond of necklace बन रहा है जो किसको counter करेगा तो इंडिया का क्या था डाइमंड ओफ नेकलेस बना रहा है किसको काउंटर का नेकली स्टिंग ओफ पल्स को यह कोशन पूछा हूँ है ऐसे फर्दर कोशन और भी कोशन पूछे हुए हैं जो हमने क्लास में डिसकूस किये थे बाकी कुछ टैक्स है वो आप मारे अफ्ले इंस्टोडनेंट से पूछ सकते हैं जिन्होंने फड़े हुए हैं वहां से कोशन आये हुए हैं तो इसलिए जो अब हमें लगते हैं इंपॉर्टन और निगेशन जो हमारे एक्ष्वीरिंस के तो जहां से कोशन आ सकते हैं तो हम वीडियोज लाते रहेंगे बाकी अगर आप उचाते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं सो थैंक्यू क्लास